आज मैं आपके लिए लेके हских खरबुजे की आई्स क्रिम की रेसीपी बहुत ही लाव जवाब और रिफ्रेश कर देने माली येस खरेम्ट्रीम आपको बहुत पसंद आने माली Якस Been तो आपने बहुत खाई होंगी घर में आते हैं हम अलग अलग तरीकी आईस क्रिम टेस्ट कर कि हैंलो फ्रीवन वेल्कम चुमाइ चैनल अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब निकिए तो कर लीजे और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजे खरबूजए ऐस बनाने लिए क्याई है यहां एक लाइनिंग वाला है अल्का सा गरीन किर्षा है यह वक्लिपाने में तो चाहिता है यह आप लेश्जच इकड़ी है है अलिट वेट में अगर देखेंगे ड़ाजू थे प्यूर्यो ministry तयार करों कि यहां पर तिखिए दिया को अधी त्यें आर्यूरी सब्सेटनों आप दोक्त लिए rare एकशी दोचे संber शुतित उपयर त्यास करें तो इसको हम वेस्ट नहीं करेंगे और यहां पर देखिए मैरे खरभुज hy को अच्छे से पीज निकाल कर रख लिया है तो इस तरह से कट करते हुए मैं चिलके निकाल करें और यहां पर खर्बूजे के चिलकों को अलग करने के बाद में हम इसको छोड़े पीसे में कट करेंगे क्योंकि हमें मिक्सर ग्रैंडर में डाल कर इसका पेस्ट तैयार करना है और अगर आपको मेरी बनाएगी रैस्पिस अच्छे लगते हैं तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरी चैलन पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले तो यहां देख सकते हैं आप चलके मैंने हटा दिये हैं खरबूजे के और इस तरह से चोटे चोड़े टुकड़ों में मैं कट करके रख लूँगी यहां पर मैंने पूरे खरबूजे को यूज़ किया है आइस क्रीम बनाने के लिए बहुत चोटा खरबूजा लिया था मैंने तो आप अपनी फैमली के अकॉर्डिंगली को कमिया जादा कर सकते हैं तो यहां पीसेज मैंने कट कर लिया है अब इनको मैं मिक्सर जार में डा इसको पेस्ट तैयार करें बिना किसी पानी डाले इस खाली आपको सिर्फ खरबूजे को ग्राइंड करना है पानी यूज़ करना है तो यहां इस पेस्ट को हम निकाल कर अलग से बरतन में रख लेते हैं तो आप देख रहे होंगे कि खरबूजे का जो कलर है वह बहुत हलक हमें हलका सा औरेंज कलर चाहिए लाइट सा जैसे पीच कलर का होता है खरबूजे का कलर अंदर से इसलिए यहां पर मैंने फूट कलर का इस्तमाल किया है और उसको डाल कर आप देखे कितना प्यारा सा कलर आ गया और यह बिलकुल ऑप्शनल है अगर आप कलर नहीं यूज क मोटे तले का बर्तन इसलिए लिए है कि आपकी जो बेस आप तयार कर रहे है तले में जाकर चिपकेना और आइस-्क्रीम का टेस्ट में खराब हो तो यहां पर मैंने ले लिया एक कप दूद यहां आधा कप का मेज़रमेंट है तो आधा-धा कप करके मैंने दो बार डाला ह तो एक कब दूद हो गया मतलब 250 ml मैंने दूद लिया है यहाँ पर उसमें डाली मैं तीन बड़े चमच कॉन फ्लायर यहाँ पर देखिए दूद अभी ठंडा है इसलिए मैंने कॉन फ्लायर को अभी इसमें ही मिक्स कर दिया है क्योंकि अभी हमने गैस पर नहीं चड़ाया इ अब पर साथ में ही एट कर रहे हुम है चॉटे चमच चौट चीनी कि और चीनी को है अच्छे से मिक्स कर güneता है और इसके बाद में हम इसको कॉक करेंगे गैस बर औरck गैस बिलकुल पे रकिवहhernOoh है और आपको चमच चॉंत को गाड़ा होने में और आपको चमच आते रह लेक्त ओपके को अपडा करने हो दिक्षस उह में ने इस G lda करणा है तो यह तक तक वळब सिरगा है। यहां पर मैंने लिया है आधा कप विपिंग क्रीम इसको करेंगे हम बीटर से बीट और इसको गाड़ा होने तक हमने बीट करना है बिल्कुल गाड़ा कर लेना इसको जिस तरह से हमको केक के लिए स्टिफ पीक वाली क्रीम चाहिए होती है उतना नहीं बस थोड़ा सा तो आप देख सकते हैं इसको सिर्फ दो से तीन मिनट मैंने बीट किया है और यह गाड़ी होकर कौन्टरटी में ज़्यादा हो गई है बिल्कुल अच्छे से फेट लिया है इसको मैंने एकदम गाड़ी हो चुकी है तो अभी हम बीटर को बंद कर देते हैं और इसको कर दे देख साइड और आपको मैं दिखाती हूं जो हमने इसका फर्स बेस तयार किया था दूद और कॉनफलार और चीनी के साथ में यह बिल्कुल ठंड़ा हो जाता है तो यह देखे बिल्कुल ठंड़ा हो चुका है और यह जब तक यह बिल्कुल नॉर्मल टेंपरेचर पर बैंस मिल्क इससे आइस क्रीम का जो टेस्ट है वो और भी बढ़ जाएगा तो इसको भी एड़ कर देते हैं साथ में और साथ में ही हम यह यह पर एड़ करेंगे तीन से चार चमच मलाई के फ्रेश मलाई मलाई की जगे आप फ्रेश क्रीम जो आती है उसका भी आप यूज कर सकते हैं पर मैंने यह पर घर की बनी हुई ही मलाई यूज की है अब इन सारी चीजों को एक बार फिर से इलेक्टिक बीटर से बीट कर सकते हैं अगर आपके पास इलेक्टिक बीटर नहीं है तो आप विसकर की हेल्प से अच्छे से सारी चीजों को बीट कर सकते हैं और स उचे के जो हमने पेस तयार करके रखा था उसको एट कर देना इस मिश्रन में और अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार दुबारा से इल्लेक्टिक पेटर को इसके अंदर हम चला देते हैं जिसे कि सारा मिश्रन जो है वो बहुत ही बड़िया से मिक्स हो जाए और हमारी आइस क्रीम जो है वो बहुत बड़िया सी तैयार हो तो यह दिखिए सारा मिश्रन जो है वो तैयार हो गया है और बहुत ही बड़िया से इसको हमने मिक्स कर लिया है और इसको अब हम सेट करेंगे आइस क्रीम बॉक्स में जो भी आइस क्रीम बॉक्स आपके पास हो घर में आप उसमें सेट कर सकता है मेरे पास यह एटाइट बॉक्स है मैं इसके अंदर सेट करूंगी इसको आपके पास जो भी बॉक्स हो बहुत अच्छे से बस बंद हो जान और उसके बाद में मैं आपको दिखाती हूँ कि इस तरह की सेट होई है यह लीजिए नेक्स टे मैंने इसको निकाला है फ्रीज में से और बहुत ही बढ़िया हमारे खरबूजे की आइसक्रीम सेट होके तयार है बहुत ही टेस्टी यह आइसक्रीम बनती है बिना किसी आइसक्रीम बाउल्स में फटा फट से इस तरह से सर्फ कीजिए उपर से थोड़े से ड्राइफ रूट से गानिश कीजिए और बिलकुल माके चैसी आइसक्रीम आपकी तयार हो गई है आइसक्रीम की बहुत सारी रैसेपिस आपको मैंने दी हुई है मेरे चैनल पर अगर आ कोफट आइसक्रीम बनकर तयार हुई है तो लीजे आप सब की तरफ से मैंने इसको टेस्ट कर लिया है बहुत ही रिफ्रेशिंग टेस्ट है अब आपको इस समर्स में इस आइसक्रीम को बनाकर ज़रूर ट्राइ करना है और अपने एक्सपिरियंस को मेरे साथ कमेंट बॉक में जरूर शेयर करना है मैं ऐसी तरह आपके लिए नहीं नहीं रेस्पिस लेकर आती रहती हूं और आप मुझे इंस्टाग्राम और फेस्बुक पर भी फॉलो कर सकते हैं थैंक यू फॉर वाचिंग माई वीडियो